Welcome back to the channel. तो दोस्तों आज की वीडियो हम सब सीखेंगे कि आप सब किस तरीके से अपने PlayStation four console पे जो है लेटेस्ट गेम्स को एंजॉय कर सकते हैं अपने कंसोल को लेटेस्ट फर्मवेयर पर ही रख के। दोस्तों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबको मैं एक छोटा सा डिस्क्लेमर देना चाहूँगा। जो लोग यहाँ पर इस चीज़ की तलाश में आए हैं कि उनको as a proper jailbreak देखने को मिलेगा तो वीडियो को अभी से ही लीव कर सकते हैं। दोस्तों ये एक ऑल्टरनेटिव मेथड है जिसको हम बोलते हैं फेक पीएसएन अकाउंट्स का मेथड। दोस्तों इस मेथड की मदद से आप सब अपने कंसोल को लेटेस्ट फर्मवेयर पे रख के विदाउट उसको जेलब्रेक किए हुए अपने कंसोल पे लेटेस्ट गेम्स को एंजॉय कर सकते हैं। ये समहाउ कुछ लोग इसको जेलब्रेक भी बोलते हैं because jailbreak की तरह ही जो हम इसमें लेटेस्ट गेम्स को खेल सकते हैं बिना किसी किसी भी रेस्ट्रिक्शन के, बट ये जेलब्रेक नहीं होता है। इसको बोलते हैं फेक पीएसएन अकाउंट का मेथड। दोस्तों एक समय आप सब देख सकते हैं मेरे कंसोल पे मैंने बहुत सारी गेम्स को इंस्टॉल कर रखा है, जैसे कि Assassin's Creed Valhalla, Dragon Ball Z Kakarot, My Hero One Justice and और भी बहुत सारे टाइटल्स हैं। ये देखिए फार क्राई सिक्स भी है मेरे पास, Ghost of Tsushima director's cut है, मार्वल अवेंजर्स इस समय मेरी डाउनलोड हो रही है एंड और भी बहुत सारी गेम्स हैं जो मैंने अपनी डाउनलोड लिस्ट पे ऐड की है। सबको मैं दिखाता हूँ। ये देखिए टेकन सेवन है मेरे पास, गॉड ईटर है, नारूटो है, आप गेम्स देख ही पा रहे होंगे। मेरे पास असैसिन क्रीड वल्हला के सभी के सभी डीएलसी जो हैं एडिड हैं, फीफा ट्वेंटी वन है, रेजिडेंट इवल टू है, टेकन सेवन के भी सभी के सभी डीएलसी मैंने ऐड कर रखे हैं अपनी लिस्ट में। कैप्टन टाबूसा है, यू एफ सी फोर के डीएलसी है सभी, D L C Brock Lesnar, D L C Bruce Lee and so on. बहुत सारी लंबी लिस्ट है जो मैंने ऐड की है गेम्स की। आप सभी दोस्तों इन सभी गेम्स को एंजॉय कर सकते हैं अपने लेटेस्ट फर्मवेयर के कंसोल पर बिना किसी रेस्ट्रिक्शन के एंड बिना उसको जेलब्रेक किए हुए। दोस्तों इन सभी गेम्स को परचेज़ करने के लिए आप सब नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारा WhatsApp का नंबर है और हमारा इंस्टाग्राम का आईडी का लिंक है, आप सब वहां से जो है हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप हमसे एक fake P S N account purchase करते हैं तो आप सीखते हैं कि आपको जो है ये गेम्स मिलेंगी किस तरीके से एंड आपको इन गेम्स को डाउनलोड किस तरीके से करना है अपने PlayStation four console पर। दोस्तों सबसे पहले चीज़ जो है आप सबका कंसोल जो है वो लेटेस्ट फर्मवेयर पे अपडेट होना चाहिए। इस समय आप सब पहले अपनी सेटिंग्स पे जाएंगे। आप सबको पहले अपना मैं सिस्टम फर्मवेयर चेकआउट करा देता हूँ। दोस्तों ये देखिए जो मेरा सिस्टम फर्मवेयर है वो इस समय नाइन पॉइंट ज़ीरो थ्री पे है, जो कि इस समय का लेटेस्ट फर्मवेयर है। दोस्तों अगर ये आप वीडियो कभी बाद में देखेंगे एंड सोनी अपना कोई और सिस्टम फर्मवेयर रिलीज़ करता है उस समय का, जैसे कि nine point zero five, nine point nine nine और नाइन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो कुछ भी फर्मवेयर हो, दोस्तों स्टेप्स बिल्कुल ही सेम रहेंगे जो आपको मैं अपनी इस वीडियो पे जो है दिखा रहा हूँ इस समय।
बस आपको उस समय का जो लेटेस्ट फर्मवेयर होगा आपको अपने कंसोल को उस फर्मवेयर पे अपडेट करना है। अपडेट किस तरीके से करते हैं दोस्तों, आप सब अपनी सेटिंग्स पे जाएंगे कंसोल की, उसके बाद आप सब नेटवर्क पर जाएंगे एंड आप सब जो हैं ये आपको ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा होगा कनेक्ट टू the internet, इसको जो है आप सबको अनेबल करना है। अनेबल करने के बाद दोस्तों आप सब सेटअप इंटरनेट कनेक्शन पे जाएंगे एंड आप सब जो है वाईफाई और लैन केबल यूज़ करके अपने कंसोल के साथ इंटरनेट को सेटअप करेंगे। तो अभी मैं अपने जो है इंटरनेट को टेस्ट कर लेता हूँ कि मेरा इंटरनेट प्रॉपरली वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। दोस्तों अभी इसके बाद आपको मैं जो भी स्टेप्स आपको बताऊंगा आपको सभी स्टेप्स जो हैं प्रॉपरली फॉलो करने हैं। जैसा आपको मैं इंस्ट्रक्ट कर रहा हूँ आपको सेम वही इंस्ट्रक्शंस फॉलो करनी है। आपको कोई भी स्टेप जो है अपने से रिमूव नहीं करना है और स्किप नहीं करना है और ऐड नहीं करना है। ये स्टेप्स जो हैं दोस्तों हमने बहुत सोच समझ कर एंड बहुत बारी आजमा कर बनाए हैं, तो प्लीज़ इस चीज़ का आप सब जो है खास करके ध्यान रखिएगा। एंड डिस्क्रिप्शन बॉक्स ज़रूर चेक कीजिएगा, मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सभी स्टेप्स को लिख के भी मेंशन किया है हिंदी और इंग्लिश दोनों में। दोस्तों एक बार आपके कंसोल के साथ इंटरनेट जो है कनेक्टेड हो जाए, उसके बाद आप सब जाएंगे इस ऑप्शन पर जो कि है सिस्टम सॉफ्टवेयर अपडेट एंड आप सब अपने कंसोल को जो है बिल्कुल ही लेटेस्ट फर्मवेयर पे अपडेट करेंगे। मेरा कंसोल ऑलरेडी अपडेटेड है तो यहाँ पे दिखा रहा है कि आपका कंसोल ऑलरेडी लेटेस्ट फर्मवेयर पर ही है, बट आपका कंसोल अगर नहीं होगा तो आप इसको अपडेट करेंगे। एक बार अपने कंसोल को अपडेट करने के बाद आप सब जाएंगे अपनी लॉगिन सेटिंग्स पर। दोस्तों लॉगिन सेटिंग्स पे जाने के बाद आप सब जो है लास्ट ऑप्शन पे जाएंगे जो कि है यूज़र मैनेजमेंट। यूज़र मैनेजमेंट पे जाने के बाद आप सबको यहाँ पे दो ऑप्शन दिखेंगे, एक है क्रिएट यूज़र एंड एक है डिलीट यूज़र। आप सब क्रिएट यूज़र के ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ से आप सब जो है एक्सेप्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे एंड आपके सामने यहाँ पे दो ऑप्शन आ जाएंगे। एक होगा आपके सामने स्किप का ऑप्शन एंड एक होगा आपके सामने नेक्स्ट का ऑप्शन। दोस्तों आप सब जो हैं स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करने को दोस्तों आपको जो है कि एक यूज़र क्रिएट करने को बोलेगा जिसको कि हम बोलते हैं ऑफलाइन यूज़र। तो यहाँ पे मेरे को भी अवतार चूज़ करने को बोल रहा है, आप कोई सा भी एक अवतार चूज़ करेंगे एंड आप सब जो है यहाँ से इसको कंफर्म कर लेंगे। दोस्तों इस तरीके से आप देखिए मैंने अभी एक यूज़र क्रिएट किया है जिसका नाम है यूज़र वन, इसको हम बोलते हैं ऑफलाइन यूज़र। दोस्तों तो मैंने जो है एक ऑफलाइन यूज़र को क्रिएट कर दिया है। इसी सेम स्टेप्स को फॉलो करके आप सबको भी अपने कंसोल में एक ऑफलाइन यूज़र को क्रिएट करना है। एक बार ही ऑफलाइन यूज़र आपका क्रिएट हो जाए, आप सब पावर पे जाएंगे एंड आप सब जाएंगे स्विच यूज़र। दोस्तों स्विच यूज़र पे जाने के बाद आप सबके कंसोल पे जितने भी यूज़र आपने क्रिएट किए होंगे वो सब आपको दिख जाएंगे। मेरे कंसोल में इस समय बहुत सारे यूज़र ऑलरेडी क्रिएटेड हैं, बट आप जो है उसी यूज़र में जाएंगे जो आपने जस्ट उसी वक्त क्रिएट किया होगा अपना ऑफलाइन यूज़र, जो कि था यूज़र वन। तो अभी मैं अपने ऑफलाइन यूज़र में एंटर कर चुका हूँ। एक बार आप सब लोग जो हैं अपने ऑफलाइन यूज़र पर आ जाएं, उसके बाद आप सब जाएंगे अपनी सेटिंग्स पर एंड आप सब जाएंगे दोबारा से लॉगिन सेटिंग्स, दोबारा से आप सब यूज़र मैनेजमेंट पर जाएंगे एंड एक और यूज़र को क्रिएट करेंगे।
एक्सेप्ट के ऑप्शन पे आप सब क्लिक करेंगे। दोस्तों इस बारी जो है आप सब जो है नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। दोस्तों इस चीज़ का खास करके ध्यान रखिएगा, पिछली बारी हमने स्किप के ऑप्शन पे क्लिक करके एक ऑफलाइन यूज़र को क्रिएट किया था, बट इस बारी जो है हम सब नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। दोस्तों नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आप कुछ इस तरह की स्क्रीन पे आ जाएंगे जिस पे लिखा होगा sign in into PlayStation network and आपसे जो है ये एक आईडी और एक पासवर्ड मांगेगा। दोस्तों ये आईडी पासवर्ड जो है आपको हमसे प्रोवाइड किया जाएगा। जो भी आईडी पास आपको हमसे प्रोवाइड किया जाएगा आप तो आपको सेम टू सेम वही आईडी पासवर्ड यहाँ पे भर देना है। दोस्तों आईडी पासवर्ड यहाँ पे लिखने के बाद आप सब यहाँ पे जो है लिंक के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे कभी कभार साइन इन लिखा होता है एंड कभी कभार यहाँ पे लिंक लिखा होता है, बट जो आईडी पास आपको हमसे मिलेगा आपको सेम टू सेम कॉपी करके यहाँ पे जो है लिख देना है एंड यहाँ से आपको क्लिक कर देना है। दोस्तों तो जल्दी से यहाँ पे मैं आईडी पासवर्ड भर लेता हूँ एंड फिर आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों ये देखिए, इस समय जो है मैंने आईडी पास डाल के लिंक के ऑप्शन पे क्लिक कर दिया है एंड हम कुछ इस तरह की स्क्रीन पे आ चुके हैं। यहाँ पे जो है दोस्तों हमको एक वेरिफिकेशन कोड के लिए पूछ रहा है। दोस्तों ये कोड भी जो है आप सबको हमसे ही प्रोवाइड किया जाएगा। तो इस समय जो है मैं जल्दी से यहाँ पे एक वेरिफिकेशन कोड डाल के वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक कर लेता हूँ। दोस्तों एक बारी जब आप सब वेरीफाई के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक लोडिंग स्क्रीन आ जाएगी। आप सब इसके कम्प्लीटली लोड हो जाने का वेट करेंगे। एक बार आपकी लोडिंग स्क्रीन खत्म हो जाए आपके सामने कुछ इस तरह का जो है पॉपअप आ जाएगा। आप सब यहाँ पे ओके करेंगे एंड आपके सामने जो है एक और यूज़र जो ये है क्रिएट हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पे आ चुका है, the user has been created. आप सब इसको ओके कर देंगे। दोस्तों ये यूज़र वो होगा जो आपको जो है आईडी पास भरने के बाद हमसे मिला होगा, जिस यूज़र की मदद से आपको गेम्स मिलेंगी। आप सब स्विच ऑप्शन पे क्लिक करके दोबारा से जो है अपने स्क्रीन पे आएंगे एंड आप सब इस बारी उस यूज़र पे जाएंगे जो यूज़र आपने जस्ट अभी क्रिएट किया होगा। दोस्तों एक बारी आप इस यूज़र में एंटर हो जाएं जो यूज़र आपको हमसे मिला होगा, आगे की स्टेप्स जो हैं आप सब जल्दी जल्दी करेंगे। आप सब जो है जल्दी से इसकी सेटिंग्स पे जाके इसके जो है अकाउंट मैनेजमेंट के ऑप्शन पर जाएंगे। अकाउंट मैनेजमेंट पर जाने के बाद सबसे पहली चीज़ आप सब जो है activate as your primary P S four पे क्लिक करेंगे एंड आप सब चेक करेंगे कि आपका कंसोल जो है वो ऑलरेडी एक्टिवेट है कि नहीं। मेरे केस में मेरा कंसोल ऑलरेडी एक्टिवेटेड था। आप देख सकते हैं नीचे भी यहाँ पे लिखा है this P S four is activated as your primary P S four. दोस्तों हमारे सभी के सभी अकाउंट जो है वो ऑटोमेटिकली एक्टिवेट होते हैं, बट कुछ केसेस में जो है अकाउंट कभी कभार एक्टिवेट नहीं भी होता। अगर आपका अकाउंट ऑलरेडी एक्टिवेट नहीं होता है तो आप सब उसको मैनुअली एक्टिवेट करेंगे। एक बार आपका मैनुअली एक्टिवेशन हो जाए आप सब जो है रिस्टोर लाइसेंस के ऑप्शन पे जाके लाइसेंसेस को रिस्टोर करेंगे, जैसे इस समय मैं कर रहा हूँ। दोस्तों आप सब जो है कंप्लीट सभी के सभी लाइसेंसेस का रिस्टोर हो जाने का वेट करेंगे। आप सब कैंसिल या बैक ऑप्शन पे क्लिक नहीं करेंगे। जब तक आपके लाइसेंसेस कंप्लीटली रिस्टोर नहीं हो जाते आप सब यहाँ से बैक नहीं आएंगे।
दोस्तों activate as a primary P S four check करना एंड लाइसेंसेस को रिस्टोर करना, ये दोनों ही जो हैं बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप हैं। दोस्तों यहाँ से और इसके आगे जो स्टेप्स हैं सभी स्टेप्स बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, तो प्लीज़ कोई भी स्टेप यहाँ से जो है आगे स्किप ना कीजिएगा। तो ये देखिए लाइसेंसेस अभी रिस्टोर हो रहे हैं, आपको कुछ ही सेकंड्स का भी टाइम लगेगा। तो ये देखिए लाइसेंसेस हमारे कम्प्लीटली रिस्टोर हो चुके हैं। एक बार ये आपके लाइसेंसेस रिस्टोर हो जाएं, आप सब अपनी होम स्क्रीन पर आएंगे एंड आप सब जो है राइट हैंड साइड पे लाइब्रेरी होगी, आप सब वहां पे जाएंगे। ये देखिए राइट हैंड साइड लास्ट में है लाइब्रेरी। दोस्तों लाइब्रेरी पे क्लिक करने के बाद आप सब जाएंगे परचेस्ड के ऑप्शन पर। ये देखिए नीचे है सेकंड लास्ट ऑप्शन है परचेस्ड के ऑप्शन। लाइब्रेरी पे जाने के बाद सेकंड लास्ट ऑप्शन परचेस्ड। आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है हंड्रेड गेम्स, मतलब इस अकाउंट के अंदर जो है सौ से भी ज़्यादा गेम्स अवेलेबल हैं। दोस्तों एक बारी आप इस ऑप्शन पे आ जाएं, आप सबको यहाँ पे बहुत सारी गेम्स दिख जाएंगी। आपको जितनी भी गेम्स चाहिए हो, जो भी गेम्स आपको अच्छी लगे, आप सभी गेम को एक ही बार में डाउनलोड लिस्ट पे ऐड करेंगे। दोस्तों एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, काफ़ी लोग इस चीज़ में कंफ्यूज हो जाते हैं कि उनको डाउनलोडिंग फिनिश होने का वेट करना है, बट आपको ऐसा नहीं करना, आपको सिर्फ गेम्स को डाउनलोड लिस्ट पे ऐड करना है। दोस्तों ये देखिए साइड पे पॉपअप भी आ चुका है, added to downloads Grand Theft Auto five. दोस्तों जितनी भी गेम्स आपको चाहिए हो, जो भी गेम्स आपको अच्छी लगे, आप वन बाय वन किसी तरीके से जो है सभी गेम्स को ऐड करते जाएंगे। दोस्तों ये देखिए आप सबको दिखाने के पर्पज से मैं अभी आपको दिखाता हूँ कि जी टी ए फाइव जो है हमारी डाउनलोड लिस्ट पे ऐड भी हो चुकी है, जैसा कि हमको साइट पे पॉपअप भी आया था। एंड आपको मैं नोटिफिकेशन में भी अभी चेकआउट करवा देता हूँ कि वो जी टी ए आई है कि नहीं आई है। तो ये देखिए हमारी ग्रैंड थेफ्ट ऑटो फाइव जो है हमारी डाउनलोड लिस्ट पे ऐड हो चुकी है। दोस्तों बट आपको ऐसा नहीं करना है, आपको बार बार ही चेक करने की ज़रूरत नहीं है। ये सब मैं जहाँ आपको दिखाने के लिए बता रहा हूँ, बट आपको जितनी भी गेम्स चाहिए हो आप one by one one by one सभी गेम को ऐड करते जाएंगे। दोस्तों आपकी आपको डाउनलोडिंग फिनिश होने का वेट नहीं करना है, हम सिर्फ गेम्स को डाउनलोड लिस्ट पे ऐड कर रहे हैं। काफ़ी लोग इस चीज़ में कंफ्यूज हो जाते हैं, वो अकाउंट के अंदर जो है डाउनलोडिंग फिनिश होने का वेट करते हैं, बट आपको ऐसा नहीं करना है। आपको जितनी भी गेम्स अच्छी लगे, जो भी गेम्स आपको चाहिए हो, आप सभी गेम को वन बाय वन ऐड करेंगे। अभी आप सबको दिखाने के पर्पज से मैं सिर्फ एक से दो गेम ही जो है अपने लिए रख रहा हूँ, बट आपको जितनी भी गेम अच्छी लगे, दस गेम्स, बीस गेम्स या सौ की सौ गेम्स अगर आपको चाहिए हो, आप सभी गेम रख सकते हैं, कोई भी दिक्कत नहीं है। दोस्तों हम जो है कस्टम रिक्वायरमेंट के हिसाब से भी गेम्स देते हैं। अगर आपको कोई स्पेसिफिक टाइटल चाहिए, जो आपको कोई स्पेसिफिक अगर आपको गेम्स की नीड हो, तो हम वो भी प्रोवाइड करते हैं। दोस्तों ये सभी गेम की कॉस्ट बहुत कम होती है। दोस्तों ये सभी के सभी गेम्स आपको लगभग हज़ार से बारह सौ रुपये में आपको ये सभी के सभी आपको लगभग सौ से डेढ़ सौ गेम्स आप सबको मिल जाएंगी।
दोस्तों जो इन अकाउंट्स की स्टार्टिंग रेंज होती है वो पाँच सौ रुपये से जो है गेम्स स्टार्ट हो जाती हैं। एंड जो लेटेस्ट गेम्स होती हैं जो भी जो कि मतलब डे वन रिलीज होती हैं वो थोड़ा सा कॉस्टली होती हैं, मतलब कि वो सात सौ से आठ सौ रुपये में आपको मिल जाती हैं। एंड जो इस तरह के जो बड़े बंडल होते हैं लगभग सौ गेम्स वाले या पचास गेम्स वाले, वो आपको हज़ार से पंद्रह सौ या आपको बारह सौ में आपको मिल जाएंगे। दोस्तों तो इस समय ये देखिए मैंने मॉर्टल कॉम्बैट ऐड की है एंड यहाँ पे इसके डी एल सीज भी शो हो रहे हैं। डी एल सी ऐड करने का आप सब सिलेक्ट ऑल करेंगे एंड डाउनलोड पे लगा देंगे। इस समय जो है मेरी मॉर्टल कॉम्बैट अल्टीमेट भी ऐड हो चुकी है सभी के सभी उसके डी एल सी के साथ। तो ये देखिए यहाँ पे और भी कितनी सारी गेम्स हैं जो आप सब डाउनलोड कर सकते हैं। तो अब मैं यहाँ से बैक आ जाता हूँ। दोस्तों एक बार आप सभी गेम को डाउनलोड लिस्ट पे ऐड कर लें जो भी गेम्स आपको चाहिए हो। उसके बाद आप सब जो है दोबारा से अपनी सेटिंग्स पे जाएंगे, उस यूज़र की सेटिंग्स पे जाएंगे। सेटिंग्स पे जाने के बाद आप सब दोबारा से अकाउंट मैनेजमेंट पे जाएंगे। ये देखिए अभी मैं सेटिंग्स पे जाता हूँ एंड जो है यहाँ पे हम अकाउंट मैनेजमेंट पर दोबारा से क्लिक करेंगे एंड हम सब जो है लाइसेंसेस को दोबारा से रिस्टोर करेंगे। दोस्तों कुल मिला के जो है हम इस पूरे प्रोसेस में लाइसेंसेस को दो बारी रिस्टोर करेंगे। एक बारी हमने लाइसेंस रिस्टोर पहले किए थे गेम को डाउनलोड लिस्ट पे ऐड करने से पहले, एंड एक बारी जो है हम लाइसेंस को अब रिस्टोर करेंगे सभी गेम्स को डाउनलोड लिस्ट पे ऐड करने के बाद। मतलब कुल मिला के दो बारी हम जो है लाइसेंसेस को रिस्टोर करेंगे। हम जो है पूरे के पूरे लाइसेंस रिस्टोर हो जाने का वेट करेंगे। दोस्तों मैंने सभी के सभी इंपॉर्टेंट स्टेप्स जो हैं इस प्रोसेस से रिलेटेड मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन किए हैं। सभी जो इंपॉर्टेंट स्टेप्स एंड सभी रूल्स हैं आप सबको फॉलो करने हैं एंड सभी इंपॉर्टेंट स्टेप्स और रूल्स मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही लिख के मेंशन किए हैं। अगर आपका इस प्रोसेस से रिलेटेड कुछ भी क्वेश्चन है या कोई भी क्वेरी है आप सब नीचे कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। एंड इन सभी अकाउंट्स को परचेज करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन में हमारा WhatsApp का नंबर है, आप सब हमको वहां से कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। दोस्तों ये देखिए एक बार आपका लाइसेंस रजिस्टर हो जाए दोस्तों अब सब जो है यहाँ पे टॉप से साइन आउट पे क्लिक करेंगे। दोस्तों साइन आउट करना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट स्टेप है साइन आउट करना लास्ट में, तो इसको ज़रूर कीजिएगा। एक बार आप साइन आउट कर लें, आप सब जो है अपने इस यूज़र पे जो है एक पासकोड भी लगा देंगे ताकि आपसे कभी एक्सीडेंटली इस पर क्लिक ना हो जाए। आप सब जो है पावर पे जाके अपने कंसोल को दोबारा से रीस्टार्ट करेंगे। दोस्तों रीस्टार्ट भी करना बहुत ज़रूरी है, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कि सभी स्टेप्स ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं। दोस्तों अब आपको इंतज़ार करना है अपने कंसोल के वापस से रीस्टार्ट हो जाने का।
तो दोस्तों जब तक हमारा कंसोल वापस से रीस्टार्ट हो जाता है, आप सबको मैं कुछ इंपॉर्टेंट स्टेप्स यहाँ बता देता हूँ। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप्स हैं, जितने भी यूज़र आप सबको हमसे मिले होंगे, एक यूज़र, दो यूज़र, या तीन यूज़र, आप किसी भी यूज़र को कभी भी डिलीट नहीं करेंगे, ना ही आप कभी री एंटर करेंगे उन यूज़र्स में जो यूज़र्स आपको हमसे मिले होंगे। पहला रूल। दूसरा रूल, आप अपने कंसोल में किसी भी तरह का गेम प्ले नहीं करेंगे जब तक आपकी सारी गेम डाउनलोड नहीं हो जाती। मतलब आप अपनी भी कोई गेम्स नहीं खेलेंगे, ना ही आप हमारी दी हुई कोई भी गेम्स खेलेंगे अपने प्लेस्टेशन फोर कंसोल पर जब तक आपकी सभी गेम डाउनलोड नहीं हो जाती। ये देखिए दोस्तों, मेरा कंसोल जो है यहाँ पे इस समय टर्न ऑन हो चुका है। दोस्तों आप जो है उन यूज़र्स को डिलीट भी नहीं करेंगे जो यूज़र आपको हमसे मिले होंगे। मतलब इन शॉर्ट आप उन यूज़र्स के साथ किसी भी तरह का टेम्पर नहीं करेंगे जो यूज़र्स आपको हमसे मिले होंगे। एक बार आपका कंसोल वापस से टर्न ऑन हो जाए, आप कुछ इस तरह की स्क्रीन पर आ जाएंगे जहां पे आपको अपने सभी यूजर्स दिख जाएंगे। दोस्तों अब जो है आपका सारा प्रोसेस यहाँ पे खत्म होता है। अब जो है आप सब अपने डिफॉल्ट यूजर में एंटर करेंगे। मेरे केस में मेरा डिफॉल्ट यूजर था जो आपको मैंने वीडियो की स्टार्टिंग में दिखाया था Technical Abhimanyu करके, तो मैंने उस पर एंटर कर दिया है। तो दोस्तों ये देखिए यहाँ पे आपको सभी की सभी गेम आपको दिख जाएंगे जो गेम्स हमने उस यूजर से ऐड किए थे, जैसे कि Mortal Kombat Ultimate, G T A five, G T A five San Andreas, सभी के सभी गेम ही जो है मेरे अपने यूजर पे आ चुके हैं। दोस्तों ये देखिए आपको मैं नोटिफिकेशन में भी आपको मैं सभी गेम जो है चेकआउट करवा देता हूँ। तो ये देखिए आप इस समय देख पा रहे होंगे यहाँ पे सभी के सभी गेम्स जो हैं पुराने वाले भी एडिड हैं एंड नए वाले गेम्स जो हमने उस यूजर से जस्ट अभी ऐड किए हैं वो गेम्स भी आ चुके हैं हमारे अपने यूजर्स पर। तो इनको मैं अभी पॉज कर लेता हूँ because मेरे को इनकी नीड नहीं है, बट आपको ऐसा नहीं करना है। आपको सभी गेम की डाउनलोडिंग फिनिश करनी है जितनी जल्दी हो सके। दोस्तों हम सभी ही गेम्स के ऊपर एंड सभी अकाउंट्स के ऊपर दो से तीन दिन की डाउनलोडिंग वारंटी प्रोवाइड करते हैं। दोस्तों आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, आपको जितनी जल्दी हो सके इन गेम्स को डाउनलोड करके अपने कंसोल के साथ इंटरनेट को रिमूव करना है। दोस्तों ये देखिए सभी गेम्स जो है यहाँ पे आ चुकी हैं। अब मैं आपको कुछ इंपॉर्टेंट स्टेप्स बता देता हूँ। सबसे इंपॉर्टेंट स्टेप है आपको अपने कंसोल में गेम नहीं खेलना है कोई भी। जितनी भी गेम्स आपको मिली हो हमसे, आपको किसी भी तरह का गेम प्ले इन शॉर्ट आपके कंसोल में नहीं होना चाहिए। आप गेम्स तभी खेलेंगे जब आप सभी गेम की डाउनलोडिंग फिनिश कर देंगे एंड आप अपने कंसोल से इंटरनेट को रिमूव कर देंगे। सेकंड चीज़, आप उन यूजर्स को कभी डिलीट नहीं करेंगे, ना ही उन यूजर में कभी एंटर करेंगे। दोस्तों तीसरी चीज़, आप जितनी जल्दी हो सके अपने कंसोल के साथ से इंटरनेट को रिमूव करेंगे। एक बार इंटरनेट रिमूव करने के बाद आप सब सभी गेम्स को प्ले कर सकते हैं। दोस्तों आज के लिए इतना ही। I hope आप सबको वीडियो अच्छी और इन्फॉर्मेटिव लगी हो। अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पीस आउट। तो।